किसान भाइयों, बहुत ही सारा कमेंट आ रहा है कि हमें टमाटर का रोपाई किए हुए 20 से 22 दिन हो चुका है और उसका जो ग्रोथ है वह बिल्कुल ही थम सा गया है, किसी भी तरीके से उसमें ग्रोथ नहीं हो रहा है। इस तरीके का बहुत ही सारा कमेंट आ रहा है किसान भाइयों। और हाल ही में हमने कुछ इस तरीके से पोल भी डाला हुआ था किसान भाइयों, तो उसमें ज़्यादातर परेशानी टमाटर का ग्रोथ को लेकर है किसान भाइयों। तो आज की इस वीडियो में हम उन्हीं के बारे में पूरा डिटेल करने वाले हैं कि आपका अगर पौधा 20 से 22 दिन का है, 20 से 25 30 दिन का हो चुका है और उसका जो ग्रोथ है वह ठीक तरीके से नहीं हो पा रहा है, तो उसमें आप कौन-कौन से फर्टिलाइज़र आप दे सकते हैं जिससे आपका ग्रोथ एकदम हाई लेवल पर और बहुत ही फास्ट आपका फसल का ग्रोथ हो किसान भाइयों। तो उसके लिए आप वीडियो के अंत तक बने रहें, तभी आपको सभी जानकारी सही विधि से समझ में आ पाएगी। तो नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम है पीताम्बर और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए लाल बटन पर क्लिक कर कर चैनल को subscribe कर ले। तो चलिए किसान भाइयों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो किसान भाइयों, अगर अभी के टाइम पर देखा जाए तो अभी लगातार कई दिनों से मौसम बहुत ही ख़राब चल रहा था, तो उसके वजह से बहुत सारे किसान भाइयों का टमाटर के साथ साथ अन्य कोई नया फसल भी ले रहे थे, उनका भी जो ग्रोथ है वह बिल्कुल भी रुक सा गया था किसान भाइयों। उसमें सभी किसान बहुत ही ज़्यादा परेशान हुआ था। तो वैसे में किसान भाइयों, जब मौसम ख़राब होता है तो चारों तरफ से परेशानी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आप कोई स्प्रे करते हैं वह सही तरीके से कार्य नहीं करते, इस तरीके से समस्या बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है किसान भाइयों। उसके बाद किसान भाइयों, जैसे ही मौसम फ्रेश हुआ उसके बाद ठंड बहुत ही ज़्यादा अभी के टाइम पर बढ़ चुका है, तो उसके वजह से कहीं ना कहीं ग्रोथ लेवल जो है कम हो चुका है किसान भाइयों। तो अभी के टाइम पर जो ग्रोथ का समस्या है किसान भाइयों, तो उसके लिए आपको ड्रिंचिंग करना बहुत ही आवश्यक है। अगर आप कोई स्प्रे देते हैं या फिर लगातार कोई स्प्रे देते हैं जिससे ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से आए इस चक्कर में, तो आपका पौधा जो है सीधा डायरेक्टली बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है किसान भाइयों। उसमें साथ में किसी भी तरीके से ज़्यादा फ्रूट्स और फ्लावरिंग नहीं होता किसान भाइयों। तो फसल ऐसा होना चाहिए किसान भाइयों कि लगातार पौधा बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, साथ में फ्लावरिंग और फ्रूट्स भी थोड़ा बहुत आते रहना चाहिए किसान भाइयों, तभी आप आगे मेंटेन कर पाएंगे। तो आपको ड्रिंचिंग करना है किसान भाइयों। तो ड्रिंचिंग में आपको क्या क्या लेना है किसान भाइयों, तो ड्रिंचिंग में आपको सबसे पहला तो आपको डीएपी लेना है। डीएपी की अगर हम मात्रा की बात करें तो किसान भाइयों, आपको 25 से 30 केजी आपको पर एकड़ के हिसाब से आपको डीएपी लेना है किसान भाइयों। उसके बाद आपको सल्फर लेना है किसान भाइयों। सल्फर आपको 6 केजी लेना है किसान भाइयों प्रति एकड़। जो मात्रा बताया जा रहा है किसान भाइयों वह प्रति एकड़ का है किसान भाइयों, उसके हिसाब से आप देख सकते हैं किसान भाइयों। उसके बाद आपको ह्यूमिक एसिड लेना है किसान भाइयों। ह्यूमिक एसिड बहुत सारा है किसान भाइयों, काला सोना है, ब्लैक गोल्ड है, कुंदन है, इस तरीके का मार्केट में बहुत सारी ह्यूमिक एसिड अवेलेबल है किसान भाइयों। उसके हिसाब से जो उसका मात्रा है वह भी अलग अलग रहता है किसान भाइयों। अगर हम ब्लैक गोल्ड की मात्रा की बात करें तो ब्लैक गोल्ड आपको 500 ग्राम लेना है किसान भाइयों ह्यूमिक एसिड। उसके बाद आपको साप फंगिसाइड लेना है किसान भाइयों। साप फंगिसाइड आपको लेना है 500 ग्राम। यह सभी चीज़ों का आपको ड्रिंचिंग कर लेना है किसान भाइयों। आपका डीएपी हो गया, सल्फर हो गया, ह्यूमिक एसिड और साप फंगिसाइड, आपको इतना आपको ड्रिंचिंग करना है किसान भाइयों। इतना अगर आप ड्रिंचिंग कर लेते हैं तो फिर आपका जो फसल है उसका जो ग्रोथ लेवल है वह बहुत ही बेहतरीन रहेगा किसान भाइयों। उसके साथ में ग्रोथ ग्रोथ ऐसा नहीं किसान भाई कि सीधा बढ़ जाए, उसके साथ में उसमें जो कंसे हैं, जो नए नए शाखाएँ हैं, वह भी बहुत ही ज़्यादा मात्रा में आएंगे किसान भाइयों। अब बताए गए चीज़ों को सही मात्रा के साथ अगर आप ड्रिंचिंग करते हैं तो तो आपको अगर किसी भी तरीके से अगर ग्रोथ में समस्या आ रही टमाटर के फसल में, तो आप इन सभी चीज़ों का ड्रिंचिंग कर कर टमाटर की खेती में आ रही ग्रोथ की समस्या से आसान तरीके से छुटकारा पा सकते हैं किसान भाइयों। तो बस किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इस वीडियो के बारे में किसी भी तरीके का कोई सुझाव हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर दे और चैनल को subscribe कर ले और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर ले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।